नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षा विभाग में तबादले शुरू, कब से होंगे ट्रांसफ़र आरंभ, नई तबादला नीति क्या रहेगी। नई तबादला नीति में असाध्य रोगी और जो ग्रामीण शिक्षक हैं उनको हो सकता है फ़ायदा। तो आज हम आपके लिए ये सूचना लेके आए हैं। हमारे पास एक पेपर की कटिंग है जिसमें ये सूचना हमको मिली है। एक बात और बता दें साथियों, ये जो वीडियो है वो केवल आपकी जानकारी के लिए है। आगे जो आदेश आएंगे राजकीय, आप उनको ही वरीयता देवें। ये जो हमारे पास पेपर की कटिंग है उसमें जो न्यूज़ है, तृतीय श्रेणी अध्यापकों के तबादले विधानसभा सत्र के बाद शिक्षा विभाग में फिर से शुरू हो सकता है तबादलों का दौर। तो शिक्षा विभाग में नए सेशन से पहले तबादलों का एक और दौर आएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सरकार में सबसे ज़्यादा तबादले इस बार होंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि तृतीय श्रेणी अध्यापक भी इस बार हो सकते हैं। जो तबादले हैं तृतीय श्रेणी अध्यापकों के, शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला विधानसभा में इसका संकेत दे चुके हैं। राज्य भर में करीब एक लाख तृतीय श्रेणी अध्यापक तबादले के लिए कतार में खड़े हैं। विधानसभा में बजट की जो अनुदान मांगों पर अपनी बात कहते हुए कल्ला ने कहा कि तृतीय श्रेणी अध्यापक पॉलिसी तैयार हो गई है। ये पॉलिसी जल्द ही सभी के सामने होगी। इस पॉलिसी के आधार पर विधानसभा सत्र के बाद तबादले होने की उम्मीद की जा रही है। डॉक्टर कल्ला ने इसके लिए नियत समय तो नहीं बताया, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि मई और जून के महीने में अध्यापकों के जो तबादले हैं वो हो सकते हैं। दरअसल जुलाई में नया सत्र शुरू होगा, इससे पहले तबादले होंगे। गहलोत सरकार ने इस बार एक भी तृतीय श्रेणी अध्यापक का तबादला नहीं किया है। करीब पिचासी हजार जो तृतीय श्रेणी अध्यापक है आवेदन कर चुके हैं और जो अब तबादले होंगे उसके लिए एक नए सिरे से आवेदन लेने की यहाँ बात हो रही है। तो तबादला जो पॉलिसी है थर्ड ग्रेड थर्ड की ट्रांसफ़र पॉलिसी में कुछ नया होने की उम्मीद यहाँ कम है। असाध्य रोगों से पीड़ित टीचर्स को उनके गृह जिले और शहर में ट्रांसफ़र दिया जा सकता है। इसके साथ ही एकल महिला और सामान्य महिला के ट्रांसफ़र के लिए भी दिशा निर्देश जारी होंगे।
डार्क जोन वाले जिलों में इस बार ट्रांसफ़र नहीं करने की नीति बन सकती है। इसके अलावा ग्रामीण स्कूलों में लंबे समय तक सेवा दे चुके टीचर्स की जो वरीयता है, उसके आधार पर उनको शहर में तबादला मिल सकता है। तो साथियों, ये थी न्यूज़ जो हमको मिली है एक पेपर की कटिंग के माध्यम से, वो हमने आपको दी है। साथियों, सूचना अच्छी लगी हो तो अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में।